हेलो, excel में टेबल की क्या इंपॉर्टेंस है इसके बारे में यहाँ पे हम जानेंगे। टेबल की सहायता से हम अपने डेटा को एक क्लिक से डिज़ाइन कर सकते हैं, एक साथ मल्टीपल फिल्टर यूज़ कर सकते हैं और भी इसके कई फीचर्स हैं जिनको हम यहाँ पे करेंगे। सपोज करो यहाँ पे ये डेटा दिया गया है, ये ऊपर वाला डेटा है, ये नीचे वाला डेटा है, तो इसमें हम फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं। तो अगर हम इसमें फ़िल्टर यूज़ करेंगे तो इसमें फ़िल्टर यूज़ नहीं कर सकते, इसमें करेंगे तो इसमें नहीं कर सकते। हमने क्या करना है, इस सारे डेटा में फ़िल्टर यूज़ करना है, इस वाले में भी और इस वाले में भी। तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम पहले इनको टेबल बनाएंगे, लेकिन पहले देखते हैं कि फ़िल्टर दोनों में यूज़ होता है कि नहीं होता है। ये हमने यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद डेटा टैब पे गए। डेटा टैब पे जाने के बाद यहाँ पे फ़िल्टर पे क्लिक किया, ये फ़िल्टर यहाँ पे आ जाएगा। फ़िल्टर आने के बाद यहाँ पे हम फ़िल्टर का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट ऑल इसको अनचेक किया। यहाँ पे दो ही रिकॉर्ड चाहिए, मोहित, शशि, ये दो रिकॉर्ड चाहिए। यहाँ पे दोनों पे हमने चेक किए। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे दो रिकॉर्ड आ जाएंगे, एक मोहित एक शशि, तो दोनों रिकॉर्ड यहाँ पे जनरेट होके आ जाएंगे। इसके बाद सभी चाहिए तो हम ये फिर यहाँ पे फिल्टर पे क्लिक करेंगे, सेलेक्ट ऑल यहाँ पे इसको चेक करेंगे, ये सभी यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये सभी यहाँ पे रिकॉर्ड आ जाएंगे। इसके बाद अगर हम यही फ़िल्टर यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं तो ये फ़िल्टर हम ये यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकते। ये देखो इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद जब हम यहाँ पे फ़िल्टर पे जाएंगे तो फ़िल्टर पे जाने के बाद ये देखो ये जो ऊपर वाला फ़िल्टर है ये यहाँ से हट जाएगा और यहाँ पे ये फ़िल्टर आ जाएगा। तो हम क्या चाहते हैं कि इसमें भी और इसमें भी दोनों में फ़िल्टर आ जाए। तो हम क्या करेंगे, ये टेबल क्रिएट करेंगे। पहले ये फ़िल्टर हमने हटाना है, यहाँ पे फ़िल्टर पे क्लिक किया, ये हट जाएगा। अब दोनों इनको हम टेबल बनाएंगे। तो बनाने के लिए हम यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे insert tab पे जाएंगे। insert tab पे जाने के बाद ये टेबल यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये टेबल, टेबल पे क्लिक करते ही ये रेंज सेलेक्ट हो जाएगी। ये रेंज सेलेक्ट होने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है माई टेबल हैज़ हेडर, कि इस टेबल में जो है हेडर है, ये ऊपर हेडर दिया गया है। इसके बाद ओके क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे टेबल बन के आ जाएगा। अगर टेबल नेम देना चाहते हैं तो यहाँ पे टेबल नेम दे सकते हैं, जैसे ये लिखा टेबल नेम। रिसाइज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, रिसाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखो जो भी रेंज है ये, जैसे एफ सिक्स है, हम यहाँ पे एफ एट भरेंगे तो ये एफ एट तक यहाँ पे नीचे तक आ जाएगा ये बन के। तो हम ये नहीं करेंगे, इसको कैंसिल यहाँ पे किया। इसके बाद अगर हम यहाँ पे रिमूव डुप्लीकेट करना चाहते हैं तो ये डुप्लीकेट जो भी वैल्यूज़ है वो यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं।
इसके बाद इंसर्ट स्लाइसर, इसका यूज़ कर सकते हैं हम अगर यहाँ पे यूज़ करना है तो। तो ये हमने पिछली वीडियो में सीखा कि इसका यूज़ कैसे किया जाता है। इसके बाद इसको यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे हेडर रो दिया गया है। हेडर रो यहाँ पे हम इसको अनचेक करेंगे तो ये जो हेडर रो है यहाँ से चली जाएगी। अगर हमें ये चाहिए तो हम इसको चेक करेंगे, ये हेडर रो यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे टोटल रो ये दिया गया है, यहाँ पे इसको चेक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे टोटल रो ये आ जाएगा। ये आने के बाद अब क्या है, हम यहाँ पे बिना फार्मूले के यहाँ पे कुछ भी काम कर सकते हैं, जैसे काउंट करना, मैक्सिमम करना, मिनिमम करना, एवरेज निकालना, यहाँ पे कर सकते हैं। ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए ये देखो इसका टोटल यहाँ पे आ गया है। इसके बाद यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये जो मोर बटन है यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ऊपर जितनी भी ये वैल्यू दी गई है इनका हमने क्या करना है, जैसे एवरेज निकालनी है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एवरेज पे क्लिक करेंगे तो ये जितनी भी है इसकी एवरेज निकल के यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे मोर बटन यहाँ पे बन जाएगा। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या करना चाहते हैं हम, काउंट नंबर्स, ये यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो कितने नंबर्स हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, ये फाइव नंबर्स यहाँ पे आ जाएंगे। इसके बाद इसमें क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे मोर बटन बन जाएगा, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें क्या निकालना चाहते हैं, जैसे मैक्सिमम, तो मैक्सिमम ये यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो मैक्सिमम जो यहाँ पे मार्क्स है वो 98 है, तो ये यहाँ पे 98 आ गया। इसके बाद अगले पे क्लिक किया, अगले पे क्या करना चाहते हैं, जैसे मिनिमम इसमें निकालना चाहते हैं तो ये मिनिमम यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे मिनिमम मार्क्स जो है यहाँ पे 45 ये यहाँ पे आ जाएंगे। तो ये टेबल में सभी फीचर्स हैं, इनको हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद ये ब्रांडेड रो, ये अगर हमने हटानी है, ब्रांडेड रो जैसे ये बनी हुई है, इसके बाद ये बनी हुई है, इसके बाद ये बनी हुई है, अगर हमने इनको हटाना है तो ये कैसे हटाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो इसको चेक है, अनचेक करेंगे, अनचेक करने पे ये यहाँ से हट जाएंगी। इसके बाद है यहाँ पे फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट कॉलम जब हम इसको चेक करेंगे तो इसमें चेंजिंग आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे हम फर्स्ट कॉलम पे क्लिक किया, यहाँ पे ये चेंजिंग आ गई, बोल्ड में आ जाएगा। इसके बाद लास्ट कॉलम, तो ये लास्ट वाला ऐसे हो जाएगा जैसे ये है, ये लास्ट कॉलम पे हमने यहाँ पे चेक किया, ये देखो ये जैसा फर्स्ट कॉलम है वैसा ये बन जाएगा। अगर यहाँ पे ब्रांडेड कॉलम चाहिए, इनको अनचेक कर देते हैं पहले। या अगर यहाँ पे ब्रांडेड कॉलम, कॉलम में क्या होगा, ये सारा कॉलम सेलेक्ट होगा। ब्रांडेड कॉलम चाहिए, यहाँ पे हम इसको चेक करेंगे, ये देखो ब्रांडेड कॉलम यहाँ पे बन के आ जाएंगे।
अगर ये हटाने हैं यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये हट जाएंगे। इसके बाद फिल्टर बटन, फिल्टर बटन ये अगर हमने हटाना है, यहाँ पे चेक है, चेक का मतलब यह है कि यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है, इसको हटाना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये फिल्टर बटन यहाँ से हट जाएगा। अगर हमें चाहिए तो हम यहाँ पे इसको चेक करेंगे, ये फिल्टर बटन यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे है टेबल स्टाइल। अगर हमें टेबल के स्टाइल चाहिए, जैसे ये सभी स्टाइल पड़े हुए हैं, ये चाहिए तो हम क्या करेंगे, पहले इनको ब्रांडेड रोज़ यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने पे ये यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद यहाँ पे हम अगर स्टाइल यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे स्टाइल पे, ये देखो फर्स्ट पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे चेंज हो गया। सेकंड पे ये, ये देखो अलग-अलग यहाँ पे स्टाइल आ रहा है। जो भी स्टाइल चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे, वो स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। और भी चाहिए तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये सारे यहाँ पे स्टाइल पड़े हुए हैं, जो भी चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे वो अप्लाई हो जाएगा। ये देखो जैसे ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद ये जो नीचे दिया गया है डेटा, इसमें भी हमने टेबल अप्लाई करना है तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे। ये सारा सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद insert tab पे जाएंगे और फिर यहाँ पे टेबल पे जाएंगे। टेबल पे जाने के बाद ये जो है create table, यहाँ पे डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी दिया गया है कि इसमें भी हेडर है, माई टेबल एज हेडर। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे, ये टेबल यहाँ पे बन जाएगा। टेबल बनने के बाद ये देखो यहाँ पे फिल्टर यहाँ भी लग के आ जाएगा, ऊपर भी फिल्टर लगा हुआ और यहाँ भी फिल्टर लग के आ जाएगा। तो इस तरह से अगर हमने दो या तीन या जितने भी हमारे पास टेबल है उसमें फ़िल्टर लगाने जाते हैं तो हम यहाँ पे टेबल बनाएंगे और या इसको यहाँ पे फ़िल्टर को अप्लाई कर देंगे। तो इस वीडियो में हमने टेबल की इम्पोर्टेंस के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।